Solan के अर्की में प्रदेश उपायुक्त कार्यालय कर्मचारी संघ के सलाहकार एवं पूर्व प्रदेश महासचिव सतपाल राणा ने संयुक्त पटवार कानूनगो संघ के कर्मचारियों द्वारा जून माह में मुख्यमंत्री व प्रधान सचिव राजस्व को सौंपे गए मांग पत्र में से मत संख्या एक और बत्तीस का विरोध किया है। उन्होंने कहा कि प्रदेश उपायुक्त कार्यालय कर्मचारी संघ संयुक्त पटवार कानूनगो संघ द्वारा नायब तहसीलदारी के पद के लिए शत प्रतिशत कोटे को निर्धारित करने की मांग का पुरजोर विरोध करता है।
Solan जिले के अर्की क्षेत्र में एसडीएम कार्यालय में पत्रकारों से बातचीत के दौरान प्रदेश उपायुक्त कार्यालय कर्मचारी संघ के सलाहकार एवं पूर्व प्रदेश महासचिव सतपाल राणा ने बताया कि संयुक्त पटवार कानूनगो संघ के कर्मचारियों द्वारा जून माह में मुख्यमंत्री व प्रधान सचिव राजस्व को सौंपे गए मांग पत्र में कहा गया है कि लिपिक पाँच वर्ष के सेवाकाल में कनिष्ठ सहायक, सात वर्ष के सेवाकाल में वरिष्ठ सहायक और दस वर्षों के सेवाकाल में अधीक्षक वर्ग दो में पदोन्नत कर दिए जाते हैं, जो कि बिल्कुल भी तर्कसंगत नहीं है। उन्होंने कहा कि 10 वर्ष के सेवाकाल के बाद लिपिक वरिष्ठ सहायक बनता है, वो भी यदि विभाग में पद खाली हों। उन्होंने कहा कि उसी प्रकार अधीक्षक वर्ग दो की पदोन्नति लगभग 16 से 20 वर्ष के सेवाकाल के बाद विभाग में पद खाली होने की सूरत में मिलती है। उन्होंने कहा कि पटवार कानूनगो संघ का कहना है कि लिपिक को अधीक्षक वर्ग दो बनने के लिए शत प्रतिशत पदोन्नति के अवसर मिलते हैं तो उसी तरह एक पटवारी को भी कानूनगो बनने में शत प्रतिशत पदोन्नति के अवसर हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश उपायुक्त कर्मचारी संघ इस बात का भी कड़ा विरोध करता है, जिसमें कहा गया है कि अधिकतर कार्य भूमि विवाद से संबंधित होने के कारण लिपिक वर्ग द्वारा अच्छी तरह से ना समझ पाने के चलते निपुणता से नहीं निपटाए जाते हैं, जबकि भूमि संबंधित सभी प्रकार के दिशा निर्देशों का निपटारा लिपिक वर्ग द्वारा प्रत्येक स्तर पर बखूबी किया जाता है। उन्होंने कहा कि यही नहीं, यदि लिपिक को भी पटवारी व कानूनगो की भांति दो वर्ष का प्रशिक्षण दिया जाए तो वे भी इस कार्य में भली भांति निपुण हो सकते हैं। संघ के प्रदेश सलाहकार सतपाल राणा ने संयुक्त पटवार कानूनगो संघ के प्रदेश अध्यक्ष से अनुरोध किया कि वे राज्य सरकार को गुमराह न करें। संघ के प्रदेश सलाहकार सतपाल राणा ने संयुक्त पटवार कानूनगो संघ के प्रदेश अध्यक्ष से अनुरोध किया है कि वे राज्य सरकार को गुमराह न करें ताकि राजस्व विभाग में कार्यरत कर्मचारियों में तकरार पैदा न हो। उन्होंने कहा कि यदि सरकार संयुक्त पटवार कानूनगो संघ की अन्य मांगों पर विचार करती है तो उपायुक्त कार्यालय संघ को इसमें कोई आपत्ति नहीं है।
संघ के प्रदेश अध्यक्ष हिम, हेमराज शर्मा जी ने जो मान, माननीय मुख्यमंत्री और को एक मांग पत्र सौंपा है जिसमें मद संख्या एक और मद संख्या बत्तीस में उपायुक्त कार्यालय कर्मचारी संघ कड़ा विरोध करता है जिसमें उन्होंने यह दर्शाने की कोशिश की है कि कार्यालयों में बैठे लिपिक जो हैं अपना कार्य करने में सक्षम नहीं होते। ये बहुत ही गलत बात है जबकि लिपिक जो है अपने कार्य में सक्षम है और बखूबी प्रदेश की नीतियों को, नियमों को जनता के आगे प्रस्तुत करता है और उसका क्रियान्वयन बहुत ही अच्छे तरीके से करने में सक्षम होता है। प्रदेश सरकार से मांग की जाती है कि कानूनगो एवं पटवार संघ की जो ये दो अनुचित मांगे हैं उनके ऊपर गौर न की जाए और कर्मचारियों में जिस तरीके से कोई ऐसी द्वेष की भावना पैदा ना हो।
City Channel के लिए अर्की से शहनाज भाटिया के साथ दयाराम कश्यप की रिपोर्ट।